सो हे एवरीवन, कैसे आप सब? होप आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। So first of all a very very good afternoon to all my CA intermediate and the final students. तो इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर मैं दो इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कशंस करने वाला हूं। प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखना, जो जरा सा भी स्किप मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशंस होने वाला है। तो पहला डिस्कशन जो रहेगा, बहुत इंटरमीडिएट और सीए फाइनल वाले बच्चे अपने प्रैक्टिकल चीज़ों को लेकर के बहुत ही ज़्यादा टेंस है, राइट है। फर्स्ट पार्ट तो मेरा ये रहने वाला है वीडियो का कि सर हम प्रैक्टिकल चीज़ों को अप्लाई नहीं कर पा रहे, हमें को प्रैक्टिकल काम नहीं आता है, हम सिर्फ और सिर्फ Icai के स्टडी मटेरियल, आरटीपी, एमटीपी इन क्वेश्चंस को कर करके कर करके एग्जाम देने जाते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल चीज़ों का एक्सप्लोरेशन नहीं करना आ रहा हमें। हम कैसे प्रैक्टिकल चीज़ों को अप्लाई करें, कैसे प्रैक्टिकल चीज़ें सीखें, क्योंकि हमें आर्टिकलशिप में भी काम सीखने को नहीं मिला है। तो ऐसे केस में वो इंडस्ट्री में अप्लाई नहीं कर पा रहे, वो एम एन Cs को ज्वाइन नहीं कर पा रहे, वो बिग फोर में अप्लाई नहीं कर पा रहे, वो सी ए फर्म में अप्लाई नहीं कर पा रहे, तो सर कैसे करें? एक तो इसके ऊपर मैं गाइड करूंगा। सेकंड वन is जो मेरा सेकंड पार्ट रहेगा वो रहेगा Icai के रिजल्ट्स की नोटिफिकेशन में। इस बार Icai ने ये नहीं लिखा कि भैया हम रिजल्ट्स को likely to be declared in the evening और the morning as the case में भी कि कब डिक्लेयर करने वाले हैं और किस पर्टिकुलर टाइम पे हम डिक्लेयर करने वाले हैं, राइट है। तो ये दो डिस्कशन मैं इस वीडियो के अंदर करूंगा। तो एक्सट्रीम रिक्वेस्ट है सभी CAStudent से, इस पर्टिकुलर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें, और चैनल पर अगर आप नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। साथ ही साथ आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है। चलिए without any further delay I am going to start. तो मेरा पहला पार्ट है वीडियो का सबसे पहले कि बहुत सारे इंटरमीडिएट और फाइनल स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि सर हम प्रैक्टिकल चीज़ें नहीं कर पा रहे, हमें ये पता नहीं होता कि हम किस तरह से प्रैक्टिकल चीज़ों को अप्लाई करें। बहुत बार सुनने में आता है कि सर ये कंसेप्ट है, इसको प्रैक्टिकली अप्लाई करना सीखे, तो कंसेप्ट को प्रैक्टिकली अप्लाई सर हम कब सीखेंगे, हमको कैसे आएगा ये काम, किस तरह से हम कर सकते हैं। तो मैं आपको सिंपल सी एक बात बता दूं, आपको कुछ नहीं करना है, आप जस्ट अपने पढ़ाई पे फोकस करें, अपने एग्जाम पे फोकस करें, आपको एग्जाम्स क्लियर करना है। इसके लिए हमारा प्रैक्टिकल मास्टरी कोर्स है, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अभी हमारा 11 कोर्स का कॉम्बो डिस्काउंट ऑफर के साथ चल रहा है, 11 कोर्स दे रहे हैं, ध्यान रखना 11 कोर्स दे रहे हैं। इसके बाद ये कभी भी नहीं आएगा। मैं आपको बता दूं 11 कोर्सेज का हमने कभी कॉम्बो ऑफर निकाला भी नहीं था और अब हमने निकाला है तो बिग डिस्काउंट ऑफर के साथ, जिसकी वैलिडिटी मतलब हमने 5 जुलाई तक ये ऑफर निकाला था, अब ये 5 जुलाई से 10 जुलाई तक चला गया है। तो 10 जुलाई तक अपने आप को एनरोल कर लें। अगर 10 जुलाई तक आप एनरोल कर लोगे तो इसका बेनिफिट ले पाओगे। 10 जुलाई के बाद आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। आप हमारी एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से जाकर के सीए जर्नी विद नितिन के नाम से आप उसको सर्च करेंगे और सर्च करने के बाद उसको इंस्टॉल करेंगे अपने डिवाइसेस पे और अपने आप रजिस्टर करेंगे। Your self अपने आप को रजिस्टर करिएगा basic mail ID and mobile number के साथ। एक बार रजिस्टर करोगे तो अपने पास एप्लीकेशन ऑन हो जाएगी, जहां पे आपको बहुत सारे कोर्सेज दिखेंगे। वहां पे आपको टू ट्रिपल नाइन की प्राइस पे एक वो टाइल दिखेगी, कॉम्बो कोर्स ऑफर।
उस कोर्स को आपने अगर कर लिया, उस कोर्स को आपने कर लिया तो मैं आपको लिख के दे रहा हूँ, मैं गारंटी कर रहा हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसका बेनिफिट ले चुके हैं। कोई एमएनसी में जॉब कर रहा है, कोई अपने पास सीए फर्म में जॉब कर रहा है, किसी का मैन्युफैक्चरिंग फर्म में जॉब लगा है, किसी का इंडस्ट्री में जॉब लगा है। मैं एक्चुअली फीडबैक इसलिए नहीं दे पाता स्टूडेंट्स का क्योंकि मेरे पास एक्चुअली मैं खुद के पास टाइम नहीं है, राइट है। मैं एक्चुअली फीडबैक के लिए मुझे खुद आना पड़ेगा और फीडबैक के लिए मुझे काफ़ी जो है एडवर्टीजमेंट करनी पड़ेगी, तो मैं वो चीज़ नहीं करता हूँ। आप मेरे स्टूडेंट्स से देख सकते हो, पूछ सकते हैं जिन्होंने ये कोर्स लिया है, ठीक है। तो अभी ग्यारह कोर्स का ऑफर है जिसमें आप चेक कर लेना, एक एक कोर्स में आप एक्सप्लेन नहीं करने वाला, आप एक बार जरूर चेक कर लेना। ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है तो ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है और गूगल प्ले स्टोर का जो जहाँ से आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप जाकर के कर लीजिएगा। इसके बाद ये ग्यारह कोर्स का कभी भी ऑफर नहीं आएगा। एक एक कोर्स का प्राइस आप चेक कर सकते हो मेरा कितने वर्थ का कोर्स है, क्योंकि हमने सिर्फ और सिर्फ टू ट्रिपल नाइन का प्राइस इसलिए रखा है ताकि सारे चीज़ें जो भी सी स्टूडेंट्स रिजल्ट्स की वेट कर रहे हैं या फिर जो स्टूडेंट्स अभी नहीं ले पाते इतने हैवी हैवी कोर्सेज, तो उसके अंदर वो अपने आप चीज़ों को सीख करके आगे बढ़ सके, ठीक है। तो ये था मेरा पहला पार्ट वीडियो का। अब मैं आपके साथ डिस्कशंस कर लेता हूँ, दैट इज़ योर रिजल्ट्स की नोटिफिकेशन में जो टाइमिंग का इश्यूज था। Icai वैसे नॉर्मली आपको देखते होंगे ही, अभी तक Icai क्या करता था, दो रिजल्ट्स की जो डेट थी वो मेंशन करता था अपने नोटिफिकेशन में, यानी कि एक नोटिफिकेशन मतलब एक तो डेट डाल देता था कि भाई इस दिन आ रहा है और उसके अगले दिन भी, मतलब लाइकली टू बी डिक्लेयर्ड का एक जो है वर्ड यूज़ करता था नोटिफिकेशन में। लेकिन अब Icai क्या करने वाला है, अब Icai ऑफ कोर्स है अपने पास एक ही डेट देता है आपके नोटिफिकेशन में। अब जब Icai एक ही डेट दे रहा है आपको नोटिफिकेशन जो कि ग्यारह जुलाई है, उसमें Icai ने ये नहीं लिखा कि भाई आपका रिजल्ट जो है वो मॉर्निंग में आएगा कि इवनिंग में आएगा, राइट है। तो आपको ऐसे केस में Icai इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि Icai ने सिर्फ एक पर्टिकुलर डेट दी है। पहले दो डेट दिया था, था देता था, फिर मॉर्निंग या इवनिंग लिख देता था कि भैया हम इवनिंग में देंगे। तो मैं अब आपको बता देता हूँ कि आपका जो रिजल्ट है वो नौ बजे से लेकर के ग्यारह बजे तक, मतलब इस बिटवीन में नौ से ग्यारह के बीच में कभी भी आपका Icai result डिक्लेयर कर देगा, मॉर्निंग में रिजल्ट आ जाएगा आपका। तो नाइन टू इलेवन इस टाइम पीरियड में, इस स्लॉट के बीच में आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। और जो भी रिजल्ट्स आएंगे तो काइंडली प्लीज़ शेयर करना मेरे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर। टेलीग्राम का जो ग्रुप है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, आप वहाँ पे जरूर शेयर करेंगे आप। और कोई भी प्रॉब्लम्स हो गई आपकी रिजल्ट्स के अंदर तो आप मेरे को जरूर टेक्स्ट करिएगा। चलिए, thank thanks a lot, thanks for watching this video, God bless all of you. Please ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। Thank thanks a lot.